Hello Learners, इस वीडियो के अंदर हम बात करने होले जीन के बार में, जीन जो है ये एक basic unit है, जिसकी मदद से हेरियरिटी, parents से child में पास होती है, इसके अलाबा जीन जो होता है, ये DNA का एक छोटा सा हिस्सा होता है, जिसके पास एक specific genetic information होती है, और वो जो information होता है, उस information की मदद से ह हमारी body के अंदर अलग-अलग proteins बनाए जाते हैं, और जो proteins होते हैं, वो physical characters के रूप में express होते हैं, वो हो सकता है बालों के color के रूप में, या फिर आखों के रंग के रूप में, इसके अलाबा हमारे body के अंदर जो cells हैं, उनके अंदर बहुत से अलग-अलग functions होते हैं, तो जो function को perform करने के लिए भी जो है, जीन की मदद ली जाती है, यानि कि कोई particular gene जो हमारे body के अंदर जो cell है, cell के अंदर को एक particular function को perform करने के लिए responsible हो, इसके अलाबा कई बार ऐसा होता है कि एक या एक से ज़्यादा gene भी जो है, मिलकर किसी एक particular trait को define करते हैं, तो ये थी gene के ब ये थीजर कीडल की subscribe का लएनि डार रे सह और चलाब दियो तिले लिए ते लिए जोड़े। पल्यड देया सब्साइए नीदिज म्साइए टने के लिए धूर ये अंदर धूर